दोस्तो दिवाली के पठाकों को कितनी ज़्यादा मेहनत से बनाया जाता है चलिए देखते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर एक इस्टिक की मदद से पेपर के खोकले रोल बनाया जाते हैं फिर इन रोल्स के बंडल्स को लाल रंग में भिगोया जाता है अच्छी तरह रंग होने के बाद इने धूप में सुखने के लिए छोड़ दिया जाता है इन पेपर रोल्स के सुखने के बाद एक वर्कर इने बराबर बराबर मिर्ची बं के साइज में काटता जाता है अब कटे हुए इन खोकले रोल्स को एक पहिये में अच्छे से भर के इन्हें पीटा जाता है ताकि सभी अच्छे से फिक्स हो जाएं